हेलो बच्चों, कैसे आप सब लोग। इस वीडियो में बात करने वाले हैं CMA Inter के सबसे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट के बारे में, दैट इज फाइनेंशियल अकाउंटिंग। पहला पेपर सबसे ज़बरदस्त, सबसे हाई स्कोरिंग सब्जेक्ट है। यहाँ पर हम कम से कम 70 टू 80 का अगर टारगेट लेकर चलें वो भी बहुत नॉर्मल सी बात होगी। बड़ी ही आसानी से हमारा ये पेपर क्लियर हो सकता है, बहुत ही ज़बरदस्त शाइनिंग वे में। मेरा नाम है बच्चों C A C A Sandeep Arora और यहाँ पे हम बात करने वाले हैं paper number 5 that is 1 FA के बारे में, ठीक। और जो बच्चे क्लासेस बाय करना चाहते हैं CMA Inter की, ठीक है, चाहे वो FA की है, कोस्ट की है, चाहे कंप्लीट CMA Inter की है, ग्रुप 1 या ग्रुप 2 या बोथ ग्रुप, बहुत ही डिस्काउंटेड प्राइस पे, बहुत ही नॉमिनल प्राइस पे High Quality Video Lecture available है, बहुत ही ज़बरदस्त कंटेंट एमसीक्यू कंटेंट के साथ, एमसीक्यू बुक के साथ। आपको डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, लिंक पे डायरेक्टली क्लिक करके बाय कर सकते हैं। और जो बच्चे चैनल पे नहीं है सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। अभी तो ये चीज़ तो फ्री ही है, तो कर लीजिए फटाफट सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिए, थोड़ा सा हमें भी मोटिवेशन मिल जाएगा, ठीक। तो करिए फटाफट, चलिए कर दिया, थैंक यू। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम बात करते हैं फाइनेंशियल अकाउंटिंग के ऊपर। अब ये इसमें आपको पता है कि हमारे 30 नंबर का गिफ्ट जो है इंस्टीट्यूट ने हमारे को दे रखा है एमसीक्यू के साथ, नंबर 1। नंबर 2, बाकी रिमेनिंग बचते हैं 70 नंबर। अब जो 30 नंबर के हैं ये ज़्यादातर आपको देखा होगा जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं, जो हर चैप्टर के कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस हैं उसमें से ही आता है। इसलिए आप समझ के चलिए ये जो एमसीक्यू हैं ये आपके लिए कोई नई चीज़ नहीं है, ख़राब चीज़ नहीं आई आपके लिए। आप जो पढ़ा उसमें से उन्होंने डीपली एक पॉइंट पूछ लिया, तो फ्री में आपको 2 नंबर मिल गए। और सबसे बढ़िया बात है 30 नंबर के जो एमसीक्यू हैं आपका अटेम्प्ट 100 मार्क्स का करने के लिए बहुत ही यूजफुल होने वाले हैं। अगर आप 100 नंबर की, अगर आप नॉर्मल पेपर की देख, देखो सोचो जरा, तो 100 नंबर की अटेम्प्ट बहुत ही मुश्किल हो जाया करती थी बच्चों के लिए सीएमए में। आज की डेट में अगर आप देखो तो 30 नंबर के जो एमसीक्यू हैं आपके, अब 30 नंबर के एमसीक्यू के लिए आपको 30 नंबर का एग्जाम करने के लिए आपको 50 मिनट से 1 घंटे का समय लगा करता था। अब आपके 30 मिनट में 30 नंबर के आपके एमसीक्यू रेडी हो जाएंगे। 30 नंबर के एमसीक्यू 30 मिनट में एग्जाम में हो जाएंगे, मैं आपको बिल्कुल गारंटी के साथ कह सकता हूं। तो आपको सिर्फ 70 नंबर का एग्जाम 2.5 घंटे में करना है, इतना ज़बरदस्त समय मिल जाता है। तो आप खुद सोचिए, इससे गोल्डन अपॉर्चुनिटी, इससे ज़बरदस्त आज तक पहले कभी सीएमए स्टूडेंट को नहीं मिली थी। You are the luckiest person.
ठीक है ना। आप लोग सबसे लकी हो सीएमए कोर्स में जब आप आए हो तो इंस्टीट्यूट ने इतना बढ़िया आपके लिए स्टेज सजा के रखा है, तो फटाफट इसका फ़ायदा उठाइए, ज़बरदस्त स्कोर के साथ निकल जाइए, पास होकर बढ़िया अपनी लाइफ सेट कर लीजिए। अब ये जो 70 मार्क्स का है, इसमें आपको थोड़ा सा ध्यान से चलना पड़ेगा। आपको जैसे कुछ पहले हैं जो बहुत बहुत ईजी, बहुत बहुत ईजी चैप्टर हैं, वेरी वेरी इजी चैप्टर हैं जो आपके, जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर नंबर एक आपका जो जर्नल का एक बारी कोई एक क्वेश्चन आ जाता है, नंबर दो बीआरएस, नंबर तीन डेप्रिसिएशन, नंबर चार बिल ऑफ एक्सचेंज, नंबर पाँच रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर। ठीक है, ये वो चैप्टर हैं जो इंस्टीट्यूट के ऑल टाइम फेवरेट हैं, इजी इजी हैं। इसमें से आप मान के चलिए आपको 20 नंबर का एग्जाम बड़े आराम से देखने को मिल सकता है। नंबर एक जो बहुत इजी है। अब बात करते हैं जो आपके एक ही वे में जो एग्जाम चैप्टर बनते हैं, जैसे कि आपका फाइनल अकाउंट हो गया, एनपी हो गया, ये इसी सीक्वेंस में कीजिएगा आप लोग भी। Final account, NPO, single entry, department. ये आपको पता है सारे के सारे चैप्टर फाइनेंशियल स्टेटमेंट के ऊपर हैं, चारों के चारों, और कम से कम दो क्वेश्चन तो आपको देखने को मिल ही जाएंगे, दो से तीन इन सभी चैप्टर्स में से। ठीक है, तो इनको भी बहुत ही इजीली आप लोग, टेक्निकलिटी आपको पता है सिर्फ अगर है तो सिंगल एंट्री में है, पर है तो वहाँ पर भी फाइनल अकाउंट ही है ना, trading P and L balance sheet ही बननी है, उसके अलावा तो कुछ खास ज़्यादा होता नहीं है। तो फिर बढ़िया तरीके से इसको बहुत ही आपको ज़बरदस्त रेडी करना है इसे। ठीक, उसके बाद ये चैप्टर करने के बाद आपको आगे बढ़ना है। ठीक है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के ऊपर ये आपको पता है गिनती चुनती के एएस हैं और 20 मार्क्स के आने हैं। ठीक है, 20 नंबर के आपको एएस आने हैं, तो 20 नंबर आपके बहुत ही इजी हैं। ये बहुत ही मान के चलिए थोड़े समय में आपका रेडी हो सकता है पूरा का पूरा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। ठीक है, आप मान के चलिए हार्डली हार्डली टू हार्डली आपके थ्री टू फोर डेज में, मैक्सिमम फाइव डेज लगा लीजिए, थ्री टू फाइव डेज में आपका पूरा का पूरा ये ट्वेंटी मार्क्स रेडी हो सकते हैं। और पार्टनरशिप आपको सबसे लास्ट में करनी है। और इसके अलावा एक चैप्टर और आप ऐड ऑन कर लीजिए, चाहे इंश्योरेंस क्लेम, बहुत ही फेवरेट है, ऑल टाइम फेवरेट है इंस्टीट्यूट का। इंश्योरेंस क्लेम भी बहुत बढ़िया तरीके से करिएगा, ठीक है। और हर चैप्टर के एमसीक्यू की भी प्रैक्टिस करिए, जिससे क्या होगा, अगर मेरे आप जो एमसीक्यू कंटेंट मैंने रेडी किया है उसमें आपके सारे इंस्टीट्यूट के क्वेश्चन कवर हैं, आपके मॉक टेस्ट पेपर, अपना model test paper, past year, सब कुछ उसमें मिक्सअप कर रखे हैं, जिससे क्या होगा, आपके आपको पता होगा कि इंस्टीट्यूट अपने मटेरियल में से ही मैक्सिमम पेपर डालता है, तो आपको बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा उछल कूद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, या करनी भी नहीं चाहिए। मैं आपको सीएमए स्टूडेंट के लिए स्पेशल बात बोलना चाहूँगा कि आप अपने स्टडी मटेरियल को ही अगर आप पूरा फोकस करके चलें तो बहुत ही ज़बरदस्त आपका रिजल्ट आएगा, ठीक। तो आज के लिए इतना ही। एफए को इस तरीके से तैयार कीजिएगा, ठीक है, तो बहुत बढ़िया आपका स्कोर निकलेगा। आप बाकी कहोगे कि ठीक है, प्रॉपरली अगर कोई भी सब्जेक्ट को आप सही तरीके से फॉलो करके चलोगे तो बहुत बढ़िया आपका रिजल्ट निकलेगा, हंड्रेड परसेंट डेफिनेटली। तो आज के लिए इतना ही। क्लासेस बाय करने के लिए विजिट कीजिए KCC tutorial dot com, description में आपको लिंक मिल जाएगा। थैंक यू बच्चों।